हेलो फ्रेंज, स्वाग थे आप सभी का मेरे न्यू ब्लोग में तो दोस्तो आज का ब्लोग का भी खास होने वाला है तो दोस्तो आज बनेगा चीकेन, तो आज हम आप लोग को दिखाने वाले हैं और इसमें ज्यादा कोई मेहनत नहीं है, क्दम सिंपल तरीके से बनेगा वो आज आप लोग के साथ सेयर करने वाले हैं तो चलिए कीचन में दिखाते हैं, ममी बना रही है और पूरा प्रोसेस भी हम लोग सेयर करने वाले हैं तो पूरा प्लास तक ब्लॉग को जरूर देखिएगा चलिए दिखाते हैं तो दोस्तों आज देखिए क्या बन रहा है आप लोग से तेयर कर रहा है आज यह चिकन बन रहा है ममी चिकन बना रही है तो आप लोग को आज पूरा प्रोसेस बताएंगे जिहारी एस्टाइल में और बहुत जल्दी बन जाएगा ऐसा प्रोसेट आप लोगो हम लोग बताने वाले हैं इसमें हम लोग कोई मिक्सी का यूज नहीं करेंगे बिना मिक्सी का यूज करके आप लेको दिखाएंगे कि कैसे हम लोग बनाएंगे बने रहे पूरा प्रोसेस भी दिखाने वाले है इस ब्लॉब लोग में तो देख सकते हैं अपर आप 2 KG लगभग लाख हैं इसके लिए जया काटके तयार कर लिया गया है और लहस्ण जो इसी तरीके से यान OC सकते हैं तो कोई मिक्सि का इतने यूज नहीं पढ़ेगा और इसी दोस्तों अदर सब मसाला निकाल लिया गया है, आप लोग देख सकते हैं, हम बता दे रहा हैं यहां यह जो है लाल मिर्च है यह धनिया का गूरा है और इधर देख सकते हैं यह आपका हल्दी है और इधर देख यहांट दो लाल मिर्च लिया गया है फोरन के लिए और लिदर देख सकते हैं यह आपका गरम अगया और यह सकते हैं कि जीरा का बावडर yo libris का बलेक मरीश तो यह सब मसाला इस तरीके से आप भी तैयार कर लेंगे तो काफी अच्छा बनेगा और यहां पर तेजपत्ता भी रख दिया गया है तो यह लाल मिर्च और तेजपत्ता का जो हम लोग फोरन में भी यूज करेंगे देखे दोस्तों यहां पर कढ़ाई चरहा दिया गया तेल भी डाल आप यह तेल हीट है अब इसमें जीरा देंगें है अब गल्रा गया अब जो है लाल मिर्च और तजबास्ता आप कर देते हैं कर देखें दोस्तों अब जो है प्याज भी एड़ कर देखें इस तरीके से आप भी बना करते हैं काप्येस्टा बने लिखाते हैं पुरा प्रोसेस्स बने रही ब्लॉग में लास्ट कर देखें कर देखें एक तरीके से सबको मिक्स कर देंगे ऐसे तरीके से निला देनगी और कुछ देर इसको की जिजने के लिए फूर जाएगी और भी बन रहा है किचन में आप लोगों को दिखाएं तभी आए बैठे हुए हैं फिर चलते हैं याज सीज जाता है उसके बाद फिर दिखाएंगे बताईए आप लोगो चीकेन कैसा लगा हुमारा जो आज बना रहे हैं और मम्मी बना रही है हम आप लोगो दिखा रहे हैं तो देखे दोस्तों प्याज आप लोगो दिख रहा होगा सीज ग दोस्तो आप मसाला जो है एड कर रहे हैं तो सब मसाला आप लोग बता ही दिया है तो सब को इसी तरीके से एड कर देना है देख सकते हैं तो हल्दी धनिया का पाउडर तर एड कर रहे हैं तो आप दी एड कर दीजेगा इसी तरीके से और मिर्च का भी पाउडर एड हो गया ह और गरम मसाला बाद में याद करेंगे जब जब चीकन बन के तयार हो जाएगा तो उसे बाद करांगे अब अश्य तरीके से निक्स कर देना है ताकि ग्रेवी काफी अच्छा बनेगा तो देख सकते हैं सब मसाला को मिला दिये हैं प्याद में और अब इसमें लहसुन भी एड कर दिया गया है और आभी भी एड करेंगे तो दिखाते हैं अश्य दोस्तों स्वरासा पानी इसमें एड कर दिएगा उसार मसाला को अच्छे से बूजेंगे तो आसानी से मसाला जो है सब जाले तो फोरासा पानी एड कर सकते हैं और देख रहे हैंगे अब मसाला जो है ग्रेवी बन रहा है तो दोस्तों ग्रेवी बन के तयार है तो अब जो है चीकेन इसमें एड कर देते हैं तो इस तरीके से चीकेन को एड कर देना है तो देखें दोस्तों चीकेन एड कर दिये हैं पुड़ा और अब इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देते हैं जो मसाला बना है ग्रेगी इसमें इस तरीके से दख लेजे ग्रेगी काफी अच्छा दिख रहा है काफी स्वादिष्ट भी बनेगा अब जो इसको ढख देते हैं और कुछ देर छोड़ देंगे तो अच्छे तरीके से सबसीज जाएगा अच्छे तरीके से भुजा जाएगा दोस्तों इतना सारा आधी का उठके अभी उसमें मिक्स करेंगे पूरा पानी पीज रहा है और दिखाते हैं आप लोगो कीतना पीजा चीकन पांच मिलत हो गया है लगवल पूरे तरीके से विक्स हो गया है अब इसमें से पानी शुठ रहा है कि अम देख सकते आप लोग पानी निकल रहा है भग देते हैं फिर देखेंगे 10 मिनट के बाद दोस्तो एक पुपट हो गया है गेस खतम हो गया है इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है तो अभी जा रहे हैं पहले गेस लगा के आते हैं क्योंकि gas ही खतम हो गया बन रहा था तो इस लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा तो फ़ले जा रहे हैं gas को बदल देते हैं दूसरा लगाते हैं cylinder उसके बाद फिर दिखाते हैं आप लोग को अब देखते हैं इसमें हम लोग जो है आधी को एड़ कर देते हैं जो आधी का पेस्ट बनाये थे नो उसको एड़ कर दिया और पुछ और सीजने देते हैं चीकेन को तो अच्छे तरीके से चीज जाएगा और दोस्तों ज्यादा पानी आड़ नहीं करेंगे नहीं तो फिर अच्छा स्वाद नहीं रहाएगा इसलिए देख सकते हैं एक ग्लास पानी एड़ कर दिया गया है और थोड़ा सा और पानी आड़ करतेंगे बाद में जब सीच जाएगा तो यह उतना ज्यादा पानी आड़ नहीं करेंगे तो फिर चीकेन का सुवाद अच्छा नहीं आता है तो देखें दोस्तो चीकेन बनके तैयार है अब इसमें गरम अच्छा बना था चीकेन बन गया अब इसको उतार लेते हैं और गयस को बन कर देते हैं कि दोस्तों देख सकते हैं अभी कपरा आईरन कर रहा है है तो आप लोगों को दिखाते हैं अब देख लेजिए सट रखा हुआ है तो इसको आईरन देंगे तो आईरन देख सकते हैं आप लाइट जल रहा है हीट होने देते हैं कुछ दे उसका फिर आईरन देते हैं आप लोग को दिखाते हैं तो दोस्तों आप खाना खा लेते हैं खाना बन गया है तो आप लोग को दिखाते हैं आप लोग तो देखें हैं पहले क्या बना है आज चिकन बना है लेकिन चिकन के साथ और क्या बना है तो आता है खाना तो आप लोग को दिखाते हैं और फिर बत और बताते हैं कि स्वाद कैसा बना है काफी अच्छा बना है आप लोग देखें ही है काफी अच्छा तरीका से बनाया गया है तो काफी अच्छा ही बना होगा तो आने दीजिए खाना तो फिर दिखाते है देखें दोस्तों खाना आ गया है आप लोग जानते हैं आज क्या ब तो ड़ेख ली टाव खाते हैं तो आप लोग को बताते हैं कि कैसा ओ ऐधर In College ंधाव स्कारोर सत्राइब आप लोग से मिलते हैं